हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इंग्लिश ग्रामर के चैप्टर 11 एडवर्ब्स के बारे में पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, एडवर्ब्स क्या होते हैं? मैंने जब आपको इंग्लिश ग्रामर का, जब आप स्कूल ओपन हुआ तो मैंने आपको इंग्लिश ग्रामर में एक चैप्टर पढ़ाया था, पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाया था ना। तो मैंने उसमें आपको बताया था कि जब हम कोई स्पीच देते हैं उसमें बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, है ना। तो वो बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, तो हमने क्या किया, उन वर्ड्स को कैटेगराइज कर दिया आठ भागों में। उन्हीं आठ भागों को हम क्या कहते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं, जो हमारे स्पीच के पार्ट्स होते हैं, मतलब भाग होते हैं। और वो आठ जो हमने पार्ट ऑफ स्पीच बनाए थे वो को-, कौन से, कौन कौन से थे? नाउन था, प्रोनाउन था, एडजेक्टिव था, वर्ब था, एडवर्ब था, प्रीपोजिशन था, कंजक्शन था, ठीक है, इंटरजेक्शन था। तो इन्हीं आठ पार्ट ऑफ स्पीच में से एक पार्ट ऑफ स्पीच था एडवर्ब्स, जिसको हिंदी में क्रिया विशेषण बोलते हैं। ये तो बात हो गई कि एडवर्ब्स जो है वो पार्ट ऑफ स्पीच का एक पार्ट होता है, ठीक है। आठ पार्ट ऑफ स्पीच में से एक पार्ट ऑफ स्पीच होता है। लेकिन रियल में एडवर्ब्स होते क्या हैं? रियल में एडवर्ब्स जो होते हैं वो ऐसे वर्ड्स होते हैं, ऐसे शब्द होते हैं जो क्या करते हैं, जो वर्ब की मीनिंग में ऐड, ऐड करते हैं, मतलब वर्ब को डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। वर्ब की मीनिंग वो में कुछ ऐड करते हैं, या फिर किसी एडजेक्टिव के मीनिंग में कुछ ऐड करते हैं, या फिर किसी दूसरे एडवर्ब की मीनिंग में एडवर्ब करते हैं जो सेंटेंस में आते हैं। तो क्या जाने आप एडवर्ब के बारे में? एडवर्ब जो होते हैं उन सभी वर्ड्स को कहते हैं जो सेंटेंस में आने वाले वर्ब, एडजेक्टिव या दूसरे एडवर्ब की मीनिंग में कुछ ऐड करते हैं, उन सभी वर्ड्स को हम एडवर्ब कहते हैं। जैसा इसका नाम भी एडवर्ब्स, ऐड माने जोड़ना, वर्ब माने वर्ब मीन्स क्रिया, यानी क्रिया में कुछ ऐड करना। लेकिन ये क्रिया में की मीनिंग में ही नहीं ऐड करता, इसके अलावा वो एडजेक्टिव और दूसरे एडवर्ब की मीनिंग में भी कुछ ऐड करता है, यानी उनको डिस्क्राइब करता है, ठीक है। आइए अब एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। और आप ये रिमेंबर में डेफिनेशन देख सकते हैं, an adverb is a verb which adds to the meaning of a verb an adjective और अनदर एडवर्ब्स इन the sentence, यानी सेंटेंस में आने वाले वर्ब, एडवर्ब, ये वर्ब क्रिया यानी विशेष एडजेक्टिव क्रिया विशेषण और दूसरे एडवर्ब की मीनिंग में जो ऐड करे, उन्हें हम जो कुछ डिस्क्राइब करें उनको या उनकी मीनिंग में कुछ ऐड करें, उसको हम एडवर्ब कहते हैं। आइए अब इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। जैसे देखिए पहला एग्जाम्पल है हमारा बॉबी डांसेस ब्यूटीफुली, बॉबी बहुत सुंदर डांस करता है। अगर मैं पूछूँ how dances Bobby, Bobby कैसे डांस करता है, तो आपको आंसर मिला ब्यूटीफुली, बहुत सुंदरता के साथ डांस करता है, है ना? मिला कि नहीं मिला? तो जैसे ही आपने ब्यूटीफुली अगर आप हटा लो तो आपको क्या मिलेगा? केवल बस इतनी जानकारी मिलेगी कि बॉबी डांसेस, बॉम्बे नाचता है। लेकिन जैसे ही आपने ब्यूटीफुली ऐड किया तो डांसेस कैसे करता है, how dances, कैसे डांस कर रहा है, ब्यूटीफुली। यानी ये जो ब्यूटीफुली वर्ड है वो डांसेस को डिस्क्राइब कर रहा है, उसको मॉडिफाई कर रहा है, उसके बारे में और जानकारी ऐड कर रहा है, डांसेस में और ऐड कर रहा है जानकारी कि डांस तो करता है लेकिन डांस कैसे करता है, सुंदरता के साथ करता है। तो यहाँ जो ब्यूटीफुल वर्ड है, ब्यूटीफुली वर्ड है, वो डांसेस की मीनिंग को मॉडिफाई कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। इसलिए जो ब्यूटीफुली वर्ड है और डांसेस क्या है, वर्ब है, यानी वर्ब की मीनिंग में ऐड कर रहा है। तो इसका मतलब ब्यूटीफुली वर्ड जो है वो एक एडवर्ब्स है, एडवर्ब है, ठीक है। इसी तरह दूसरा एग्जांपल देखते हैं, the man beats the dog badly, आदमी जो है कुत्ते को बहुत बुरी तरह से पीटता है। अगर मैं बैडली वर्ड हटा दूं तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, the man beats the dog, आदमी जो है कुत्ते को पीटता है, बस इतनी जानकारी मिली। लेकिन जैसे ही मैंने क्वेश्चन किया how beats the dog, कुत्ते को कैसे पीटता है, तो आंसर निकल के आया बैडली, बुरी तरह से पीटना। तो यानी जो बैडली वर्ड है वो पीटने को डिस्क्राइब कर रहा है, यानी वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। इसलिए बैडली वर्ड जो है वो क्या है, एक एडवर्ब है, ठीक है। आ, बाकी एग्जाम्पल भी इसी तरह से वर्ब को डिस्क्राइब करते हुए पाए जाएंगे, ठीक है। इस तरह एक, एक और देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए चौथा वर्ड है, she spoke with children very angrily, ठीक है। She spoke with children, वह बच्चों के साथ बोला, कैसे बोला, वेरी एंग्रीली, बहुत गुस्से के साथ बोला, ठीक है। अगर मैं इसमें कहूँ कि कैसे बोला, how spoke with the children, बच्चों के साथ कैसे बोला, तो आप बोलोगे एंग्रीली, बहुत गुस्से से बोला। लेकिन मैं बोलूँ कितने गुस्से से बोला, तो आप बोलोगे वेरी एंग्रीली, बहुत गुस्से के साथ। इसका मतलब जो एंग्रीली वर्ड है वो तो स्पोक को बता रहा है, वो स्पोक को डिस्क्राइब कर रहा है कि भाई बोला तो कैसे बोला, गुस्से से बोला। तो इसका मतलब एंग्रीली जो है एक एडवर्ब है। लेकिन मैंने जब क्वेश्चन किया कि How much angrily, कितना गुस्से से बोला, तो आपने बोला वेरी एंग्रीली। तो इसका मतलब वेरी जो है वो आपकी बार वर्ब को नहीं डिस्क्राइब कर रहा है, किसको डिस्क्राइब कर रहा है? एंग्रीली को वर्ड डिस्क्राइब कर रहा है। एंग्रीली क्या है? एंग्रीली जो है एक एड, वो एडवर्ब है जो स्पोक वर्ड को यानी क्रिया को यानी वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। तो इसका मतलब ये वर्ब को नहीं डिस्क्राइब कर रहा, वेरी एंग्रीली को डिस्क्राइब कर रहा हूँ। एंग्रीली एक एडवर्ब है। ठीक है बच्चों, इस तरह से हमने डेफिनेशन के माध्यम से भी जान लिया कि जो भी वर्ड वर्ब को डिस्क्राइब करे, मॉडिफाई करे, या फिर दूसरे एडवर्ब को मॉडिफाई करे, या फिर एडजेक्टिव को मॉडिफाई करे, या डिस्क की मीनिंग में ऐड करे, तो वो सभी वर्ड्स क्या हैं? एडवर्ब, एडवर्ब है। यानी यहाँ जितने भी एग्जाम्पल में दिए गए हैं, ब्यूटीफुली, बैडली, डेली, नहीं है, वेरी, काइंडली, ये सब क्या है? ये सभी एडवर्ब हैं। ठीक है, ये तो हमने एडवर्ब को समझा। अब ये एडवर्ब कितने प्रकार के होते हैं प्यारे बच्चों? ये जो एडवर्ब होते हैं ना, ये आपके बुक में जो है तीन प्रकार के एडवर्ब बताए गए हैं कि जो एडवर्ब है वो जो है तीन टाइप के होते हैं, काइंड के होते हैं। जैसे पहला होता है एडवर्ब ऑफ मैनर, दूसरा होता है एडवर्ब ऑफ टाइम, और तीसरा होता है हमारा एडवर्ब ऑफ प्लेस। ठीक है, एडवर्ब ऑफ मैनर क्या बताता है? एडवर्ब ऑफ मैनर ये बताता है कि सेंटेंस में जो वर्ब है वो कैसे काम करता है। ठीक है, जो है कैसे काम करता है। और अगर आप सेंटेंस में एडवर्ब ढूंढना चाहते हैं तो वर्ब में आप हाउ लगा के क्वेश्चन करो तो आपको जो है मिल जाएगा कि एडवर्ब जो है कौन सा वर्ड है। ठीक है, और जनरली हम लोग जो एडवर्ब ऑफ मैनर होता है वो एडजेक्टिव में एल वाई ऐड करके जो है एडवर्ब ऑफ मैनर बनाते हैं। दूसरा है हमारा adverb of time. Adverb of time बताता है कि जो भी वर्ब है, यानी जो भी वर्ब हो हमारे सेंटेंस में होते हैं, ठीक है, वो वर्ब कब काम करते हैं। जैसे मैं दौड़ता हूँ तो when run, मैं कब दौड़ता हूँ। मैं लिखता हूँ तो when, when right, हम कब लिखते हैं। ठीक है ना। तो जब हम क्या करें, व्हेन लगा के क्वेश्चन करते हैं सेंटेंस में, ठीक है, मतलब सेंटेंस में क्या वर्ब में लगा के क्वेश्चन करते हैं तो हमें टाइम मिलता है। तो और जो क्या बताता है, एक्शन के टाइम को बताता है। एक्शन क्या है, वर्ब है, यानी वर्ब का जो टाइम होता है वो जो बताते हैं वर्ड्स, वो सभी क्या है, वो एडवर्ब ऑफ टाइम है। और आप व्हेन लगा के एडवर्ब, वर्ब में व्हेन लगा के आप एडवर्ब ऑफ टाइम को जान सकते हैं। ठीक है, हमारा जो तीसरा टाइप है एडवर्ब का वो है adverb of place. Adverb of place क्या करता है, वो बताता है कि जो भी सेंटेंस में एक्शन हो रहा है, यानी जो भी वर्ब है, जो भी एक्शन है, वो कहाँ पर हो रहा है, वेयर। जैसे मैंने बोला I play football, ठीक है, मैंने कहा वेयर प्ले, कहाँ खेलते हो, तो बोलोगे इन the field, field में खेलते हैं। ठीक है, तो यानी इन the field हमारा क्या हो गया, प्लेस हो गया। या मैंने बोला कि आप जो है जैसे आपने बोला कि आप इतना समझ गए ना कि एडवर्ब ऑफ प्लेस क्या होता है, कि एडवर्ब ऑफ प्लेस जो होता है वो एक्शन के प्लेस को बताता है, जहाँ को बताता है कि वो एक्शन कहाँ पे हो रहा है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों इस तरह से हमने एडवर्ब को जाना। ठीक है, एडवर्ब का जो होता है वो वर्ब और एडजेक्टिव और दूसरे एडवर्ब को डिस्क्राइब करता है। इस तरह हमने जाना एडवर्ब की को भी हमने तीन काइंड में बांटा है, adverb of manner, adverb of time और एडवर्ब ऑफ प्लेस। किसी भी सेंटेंस में हम लोग एडवर्ब को ऑफ मैनर को हाउ लगा के और एडवर्ब ऑफ टाइम को व्हेन लगा के और एडवर्ब ऑफ प्लेस को वेयर लगा के, किसमें, वर्ब में, सेंटेंस के वर्ब में how, when और वेयर लगा के हम क्या ढूंढ सकते हैं, adverb of manner, adverb of time और एडवर्ब ऑफ प्लेस को ढूंढ सकते हैं। एक चीज़ और याद रखना कि जो एडजेक्टिव वर्ड्स होते हैं उसमें एल वाई लगा करके हम उसको एडवर्ब ऑफ मैनर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको एक फ्लो चार्ट दिया है जिसमें आपको अलग-अलग वर्ड्स बताए गए हैं जो एडवर्ब ऑफ मैनर में आते हैं, टाइम में आते हैं और प्लेस में आते हैं। जैसे sweetly, beautifully, carefully, quickly, slowly, ये सभी वर्ड्स कैसे हैं, एडवर्ब ऑफ मैनर है। इस तरह से जो daily, always, again, today, yesterday, tomorrow, often, early, later, ये सभी कैसे वर्ड हैं, एडवर्ब ऑफ टाइम है। इसी तरह से everywhere, inside, up, down, here, there, above, below, away, outside, ये सभी वर्ड्स कैसे हैं, ये सभी वर्ड्स एडवर्ब ऑफ प्लेस को बताते हैं। इनका इस्तेमाल हम लोग एडवर्ब ऑफ प्लेस के लिए करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये चैप्टर आपका ख़त्म होता है और आप इसे बहुत अच्छे से पढ़िएगा और फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।